Hi guys, welcome back to my channel Living This Moment and welcome back to another vlog of Tarkarli Malvan. Tarkarli Malvan की एपिसोड्स चल रहे हैं। अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ जाके देखिए। और आज हम जा रहे हैं Devbaghbeach देखने के लिए, जिसे देवबाग संगम बीच भी कहा जाता है। और उसे संगम बीच क्यों कहा जाता है वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगी। तो चलिए अभी के लिए चलते हैं। Hi guys, welcome back to my channel Living This Moment. So friends, ये देखिए हम निकल गए हैं Devbaghbeach जाने के लिए और हमने रेंट की है एक स्कूटी जिस पे हम तीनों जा रहे हैं। यस, हम तीनों जा रहे हैं because हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं था रिक्शा के लिए, और कोई मतलब ऐसे वीकेंड रिक्शा नहीं मिल रही थी, तो इसलिए हमें मजबूरन तीन ट्रिपल सीट जाना पड़ रहा है। तो ये जो स्कूटी हमने ली है वो रेंट पर ली है, जिसका चार्जेस है अराउंड थ्री फिफ्टी रुपीज़। और अगेन इसके चार्जेस वैरी हो सकते हैं according to season by season. तो इसलिए आप जब भी आप आ रहे हो कोई भी सीज़न में तो आप कांटेक्ट करके इनसे पूछ सकते हो इसके चार्जेस के बारे में। तो जहाँ पर हम अभी फ़िलहाल रह रहे हैं वायरी बीच के पास, वहाँ से Devbaghbeach जो है वो अराउंड सेवन किलोमीटर के डिस्टेंस है। तो आ, हम अभी स्कूटी राइड से जा रहे हैं, तो चलिए एंजॉय कर कर के जाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है तारकर्ली बीच और बहुत ही क्राउडेड होता है, तो यहाँ पर हम नहीं रुकेंगे, हम जाएंगे डायरेक्ट Devbaghbeach के लिए। तो ये देखिए यहाँ पर कुछ काम चालू है रोड का, तो इसी वे से हम जाएंगे। फ़िलहाल अभी तो ये आ, काम I hope हो गया होगा, जब हम गए थे तो ये काम चालू था रोड का। तो फ्रेंड, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जो हमने जो ये स्कूटी ली है वो रेंटेड है। तो आप ये जो चार्जेस है वो डे वाइज के लिए होता है। जैसे थ्री फिफ्टी रुपीज़ हमने पे किया है वो आज के लिए ही है। तो आप थ्रू आउट डे आप कहीं पे भी घूम सकते हो अगर आपने ये रेंट की है तो। और पेट्रोल के चार्जेस आपको ही पे करने रहते हैं, इसमें पेट्रोल इंक्लूडेड नहीं होता है। तो अभी फ़िलहाल ये जो वे है वो एंजॉय कीजिए। एक्चुअली बहुत मज़ा आता है स्कूटी राइड में। तो आप कभी यहाँ पर जाओ तो प्लीज़ स्कूटी रेंट कीजिए और उसके मज़े लीजिए। आप देख सकते हो, आप एंजॉय करोगे। और ये फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हो ये है तारकर्ली बैक वाटर, जहाँ पर बोटिंग वगैरह होती है, बोटिंग होती है। बट फ़िलहाल अभी सब स्टॉप है, कोई भी वाटर एक्टिविटीज़ यहाँ पर नहीं हो रही है because यहाँ पर एक मेजर एक्सीडेंट हुआ है, जिसके बारे में आपको आगे चल के बताऊँगी।
ये हम ट्रिपल सीट जा रहे हैं, देखते हैं अभी आगे कुछ होता है क्या, हम लोग को पकड़ते हैं क्या, बट हम लोग जा रहे हैं, फिर भी जा रहे हैं।
Look at the view guys, isn't this amazing? तो आप ऐसे स्कूटी राइड में जा रहे हो, ये सब जो व्यू है एंजॉय करते करते बहुत मज़ा आ रहा है। और आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे रिजॉर्ट्स आपको नज़र आएंगे। एवरी सिंगल स्टेप पे आपको रिजॉर्ट, होम स्टे बहुत सारे नज़र आएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है स्पॉट। यहाँ पर आकर आपको आपकी गाड़ी जो भी है आपने ली है, टू व्हीलर या फोर व्हीलर, यहाँ पे आकर आपको पार्किंग करनी है। आ, यही लास्ट स्पॉट है। यहाँ से आप जाकर आ, जो संगम है वो आप देख सकते हो Devbaghbeach का। ये देखिए हम भी अभी पार्किंग के लिए जा रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर एक मंदिर है, तो मंदिर ही आपका एक लैंडमार्क हो जाता है। यहाँ पर आपको स्पॉट है, यहाँ पर आपको रुकना है। ये देखिए, तो ये देखिए आप देख सकते हो यहाँ पे फोर व्हीलर्स और टू व्हीलर्स दोनों भी आपको यहाँ पर पार्किंग के लिए मिलेंगे। ये देखिए हम पहुँच गए हैं Devbagh Beach. और आज बहुत ज़्यादा गर्दी है, मतलब अभी आते टाइम पे भी हम लोग को बहुत सारे व्हीकल्स दिखे, मतलब बहुत सारे टूरिस्ट आए हैं। तो फ्रेंड्स ये है लास्ट पॉइंट। यहाँ पर ही आकर आपको ये जो संगम है रिवर और सी का नज़र आएगा। राइट हैंड साइड में आपको सी नज़र आएगी एंड लेफ्ट हैंड साइड में आपको रिवर नज़र आएगा। ये देखिए आगे चल के मैं आपको अच्छे से बताऊंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पहुँचने के लिए आप बाय ऑटो भी आ सकते हो या फिर रेंटल जैसे हमने किया वो स्कूटी भी ले सकते हो, या फिर आपकी कोई पर्सनल व्हीकल फोर व्हीलर भी होगी तो भी आप यहाँ पर पहुँच सकते हो बाय फोर व्हीलर में भी। या फिर अगर आप या इसके आसपास देवबाग के आसपास के रिजॉर्ट में या होम स्टे में रुकने वाले हो तो यहाँ पर बाय वॉकिंग भी आप पहुँच सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो लेफ्ट हैंड साइड में आप देख रहे हो ये है रिवर जिसका नाम है कार्ली रिवर। और ये जो आगे आगे आपको जो झाड़ी या फिर आपको माउंटेन्स नज़र आ रहे हैं, ये दूसरी ओर का गांव है जिसके लिए आपको बोट ही लेनी होती है। बट बोट जो है, बोट या फिर वाटर एक्टिविटीज़ जितनी भी होती है वो सारी बंद कर दी गई है। और ये जो आपको सामने दिख रहा है वो Tsunamiisland है, उसके लिए भी आपको बाय बोट ही जाना होता है। बट ये सब बंद है because यहाँ पर मेजर एक्सीडेंट हुआ था। यहाँ पर जो बोट थी वाटर एक्टिविटीज़ के लिए लेके गए थे बीस लोगों को, वो पलटी हो गई थी आते टाइम।
जिसमें दो लोगों की डेथ भी हुई है और दो लोग बहुत ही गंभीर हालत में हैं। तो इसीलिए सारी जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो वाटर एक्टिविटीज़, बोट राइड से लेके जितने भी एक्टिविटीज़ छोटी मोटी जो भी होती है यहाँ पर, वो सारी तारकर्ली में बंद कर दी गई है। कहीं पर भी ये वाटर एक्टिविटीज़ नहीं हो रही है। वैसे तो हमें भी वाटर एक्टिविटीज़ करनी थी, मुझे नहीं, मेरे हस्बैंड को और मेरी ननद को स्कूबा डाइविंग करनी थी, बट अनफॉर्चुनेटली ये एक्सीडेंट की वजह से हमें नहीं करने मिला। तो फ्रेंड्स, आप भी जब भी भी यहाँ पर आओ, यहीं पर नहीं कहीं पर भी आप बीचेस या फिर कोई वाटर एक्टिविटीज़ करने जाओ तो मेक श्योर कि आप सारे सेफ्टी मेजर्स फॉलो करो और आप जिसके साथ भी जो भी रजिस्टर्ड, हाँ रजिस्टर्ड वाटर एक्टिविटीज़ जो करने वाले होते हैं यहाँ पर, उनके साथ ही आप जाइए और मेक श्योर कि वो भी वो फॉलो करे जो भी सेफ्टी मेजर्स हैं और आप भी उनके साथ फॉलो कीजिए आप जब भी जा रहे हो। तो बस ये एंजॉय करने के बाद, फ़ोटो वोटो सेशन करने के बाद हम निकल गए हैं वापस अपने होम स्टे के तरफ जाने के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा डिनर आ चुका है। हम फ्रेशन अप होके अब हम डिनर पर आ, मिले हैं, डिनर कर रहे हैं। आज है वेज खाना, उसके साथ स्वीट भी है। तो बस यहीं पर मैं ये वीडियो एंड करूंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please do like and share with your friends and family and do subscribe my channel. Till then bye bye and stay healthy.